So hey everyone, welcome back to our YouTube channel Defence Point. और दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Coast Guard Navik और यांत्रिक एग्जाम की तैयारी के लिए जनरल साइंस का एक प्रैक्टिस सेट, जिसमें कि आपको एकदम एग्जाम ओरिएंटेड और स्पेशल क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को कंटिन्यू और पूरा ज़रूर से देखिएगा। साथ ही अगर आप लोग हमारे चैनल के ऊपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि जब भी किसी बॉडी का वेग दोगुना कर दिया जाता है तो उस पर क्या परिवर्तन देखने को मिलता है। ठीक है, तो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं कि इसका त्वरण दोगुना हो जाता है, इसकी जो गतिज ऊर्जा होती है वो दोगुनी हो जाती है, इसका संवेग दोगुना हो जाता है, या फिर इसकी स्थितिज ऊर्जा दोगुनी हो जाती है। तो देखिए कि जब भी किसी बॉडी का वेग दोगुना किया जाता है तो इसका संवेग जो होता है वो आपके दोगुना हो जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C. Now question number two, और यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन आपको दिया गया है कि एक समान वेग से चल रही गाड़ी में जो है एक व्यक्ति प्लेटफॉर्म पर एक गेंद गिराता है तो प्लेटफॉर्म पर खड़े एक प्रेक्षक के द्वारा देखे जाने वाली गेंद का पथ जो है वो कैसा होगा। ठीक है, तो ऑप्शंस हैं कि स्ट्रेट लाइन, सर्कल, पैराबोला या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कि एक समान वेग से चलती हुई गाड़ी से जो है यदि कोई व्यक्ति प्लेटफॉर्म पर एक गेंद फेंकता है तो वो गेंद जो है ना वो आपके प्लेटफॉर्म पर खड़े व्यक्ति को परवलयाकार पथ के रूप में गति करती हुई प्रतीत होती है। ठीक है, तो इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, परवलयाकार। ठीक है, यानी कि parabola. Now question number three, और यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन आपको दिया गया है कि एक लकड़ी के टुकड़े को पानी में नीचे पकड़ करके रखने पर जो है उस पर कितना उत्प्लावन बल लगेगा। ठीक है, तो देखिए ऑप्शंस हैं कि लकड़ी के भार के बराबर, लकड़ी के भार से कम, लकड़ी के भार से ज़्यादा या फिर शून्य। तो उत्प्लावन बल द्वारा जो है वस्तु पर ऊपर की ओर आरोपित होता है, आपको पता है आर्किमिडीज का ये नियम था। तो वस्तु द्वारा जो है विस्थापित द्रव के भार के बराबर होता है, यानी कि करेक्ट आंसर हो जाएगा कि उस लकड़ी के भार के बराबर, यानी कि equal to the weight of wood. दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब आप लोग जो है हमें Coast Guard Navik और यांत्रिक एग्जाम की तैयारी के लिए Unacademy प्लेटफॉर्म के ऊपर फॉलो कर सकते हो। इसके लिए लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और पहली बार जो है हमारी क्लासेस को अनलॉक करने के लिए आप कोड यूज़ में ले सकते हो D P Y T ten, जिससे कि हमारी classes free of cost unlock हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो है आप लोगों को Coast Guard Navik और यांत्रिक एग्जाम की तैयारी के लिए फ्री स्पेशल मॉक टेस्ट भी देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि पहिए में बॉल बियरिंग का प्रयोग क्यों किया जाता है। तो अक्सर आपने देखा होगा कि साइकिल में या फिर बाइक वगैरह में पहियों में जो है बॉल बियरिंग का प्रयोग किया जाता है, या फिर कोई भी वाहन की बात कर लें तो उसमें जो है बियरिंग का प्रयोग किया जाता है। तो ऐसा किस लिए होता है ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शंस दिए गए हैं कि घर्षण को बढ़ाने के लिए, गतिज घर्षण को लोटनिक घर्षण में बदलने के लिए, स्थैतिक घर्षण को गतिज घर्षण में बदलने के लिए, या फिर मात्र सुविधा के लिए। तो दोस्तों हम जानते हैं, सिंपल सी बात है कि जो बियरिंग होती है उसका काम ये होता है कि वो घर्षण को जो है कम से कम कर सके, ठीक है, जिससे कि क्या हो कि आपके जो वाहन है उसकी गति बढ़ाई जा सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि आपको दिया गया है कि यदि जो है स्थिर वेग से चल रही गाड़ी में जो है बैठा कोई बालक गेंद को जो है वायु में सीधा ऊपर की ओर फेंके तो गेंद जो है उसमें क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऑप्शंस हैं कि वो उसके सामने गिरेगी, उसके पीछे गिरेगी, उसके हाथ में गिरेगी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसके लिए जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो गेंद होगी वो उसके हाथ में ही गिरेगी। ऐसा क्यों? तो देखिए कि समान गति से चलती हुई गाड़ी में जो है बैठा हुआ बालक यदि ऊपर की ओर कोई भी गेंद को उछालता है तो उसके हाथ में ही गिरती है, क्योंकि गेंद की गेंद भी जो है ना वो गाड़ी के वेग से क्षैतिज गति के साथ में जो है आगे बढ़ रही है, तो इस वजह से जो है वो उसके हाथ में गिरती है। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स, और यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन आपको दिया गया है कि असमान द्रव्यमान वाले दो पत्थर समान वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंके जाते हैं तो निम्नलिखित में से क्या घटित होगा। ऑप्शंस हैं कि भारी द्रव्यमान अधिक ऊंचाई तक जाएगा, हल्का द्रव्यमान अधिक ऊंचाई तक जाएगा, दोनों बराबर ऊंचाई तक जाएंगे, या फिर उनमें से जो है कोई भी अधिक ऊंचाई तक जा सकता है। तो इसके लिए दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों जो है वो बराबर ऊंचाई तक जाएंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि प्रक्षेपित वस्तु की जो महत्तम ऊंचाई होती है उसके लिए हम फॉर्मूला जानते हैं कि h बराबर क्या होता है, four square sine square theta upon में टू जी, ठीक है, जिससे कि ये साफ पता चलता है कि असमान द्रव्यमान वाले दो पत्थर जो है वो अगर समान वेग से ऊपर की ओर प्रक्षेपित किए जाए तो जो है समान ऊंचाई को प्राप्त करेंगे, क्योंकि इस प्रक्रिया में जो है द्रव्यमान का कोई रोल ही नहीं होता, यानी कि जो है वो महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाता है। इस वजह से जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Now question number seven, और यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यानी कि which of the following is not correctly matched. तो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं नॉट जहाज के चाल की माप, ऑप्शन बी नॉटिकल मील नौ संचालनों में दूरी की प्रयुक्त इकाई, एंगस्ट्रॉम प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की इकाई, या फिर ऑप्शन डी प्रकाश वर्ष जो कि समय के मापन की इकाई। तो देखिए आपको देखते ही पता चल रहा होगा करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि हम जानते हैं कि प्रकाश वर्ष जो है वो समय के मापन की इकाई नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि प्रकाश वर्ष जो है वो दूरी के मापन की इकाई होती है।
और एक वर्ष में प्रकाश के द्वारा तय की गई दूरी को ही जो है हम यहाँ पे प्रकाश वर्ष से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो right answer will be option number D. Now question number eight, और यहाँ पे देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो आपके ऑप्शंस हैं कि कोई ऊर्जा अंतरण जिसमें किसी भी प्रकार का तापांतर शामिल है, नहीं है, ऊष्मा नहीं है, ठीक है। ऑप्शन बी कि किसी ऊर्जा अंतरण में तापांतर हमेशा ज़रूरी होता है। ऑप्शन सी कि तापन करने के लिए वस्तु की लंबाई और आयतन तथ्यतः वही बने रहते हैं। या ऑप्शन डी कि जब तक तापांतर होता है ऊर्जा अंतरण का जो है एकमात्र मार्ग ऊष्मा ही होता है। तो देखिए हम जानते हैं कि ऊष्मा जो है वो एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो कि दो वस्तुओं के बीच जो है उनके तापांतर के कारण एक वस्तु से दूसरी वस्तु में स्थानांतरित होती है। और ये जो ऊर्जा मतलब स्थानांतरण के समय जो है ऊर्जा ऊष्मा कहलाती है। और कोई वस्तु जो है ऊष्मा के रूप में जो है ऊर्जा का अवशोषण या उत्सर्जन अगर करती है ना, तो वो मतलब दो वस्तुओं के मध्य तापांतर के कारण होने वाली जो है ऊर्जा को स्थानांतरण को जो है ऊष्मा कहा जाता है, ठीक है। तो इसके अनुसार जो है राइट आंसर ये हो जाएगा कि कोई ऊर्जा जो है वो अंतरण जिसमें कि किसी प्रकार का तापांतर शामिल नहीं है वो ऊष्मा नहीं है, ठीक है। चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर नाइन, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रिया सूर्य से ऊर्जा विकिरण का मुख्य कारण होती है, ठीक है। तो ऑप्शंस हैं संलयन अभिक्रिया, विखंडन अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया या फिर विसरण अभिक्रिया। तो इसके लिए दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, संलयन अभिक्रिया, ठीक है। देखिए क्या होता है कि हम जानते हैं कि सूर्य जो है वो सौरमंडल के केंद्र में स्थित एक तारा है जिसके चारों ओर जो है आपके पृथ्वी और सौरमंडल के जो अन्य अवयव है वो चक्कर लगाते रहते हैं, ठीक है। और ये जो आपका ऊर्जा का जो है ना मतलब ये शक्तिशाली भंडार जिसमें कि मुख्य रूप से हाइड्रोजन और हीलियम गैसों का जो है एक विशाल गोला है, ठीक है। और परमाणु संलयन की प्रक्रिया के द्वारा ही जो है सूर्य अपने केंद्र में ऊर्जा को पैदा करता है या फिर उत्पन्न करता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A. Now question number ten, और यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि पृष्ठ तनाव किसके कारण पैदा होता है, ठीक है। वैसे आपने पृष्ठ तनाव के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन आज हम बात करेंगे कि पृष्ठ तनाव जो है वो किस कारण से उत्पन्न होता है। ऑप्शन हैं कि अणुओं के बीच में आसंजक बल, अणुओं के बीच में ससंजक बल, अणुओं के बीच गुरुत्व बल या फिर अणुओं के बीच में वैद्युत बल। तो अणुओं के बीच जो है ससंजक बल के कारण पृष्ठ तनाव उत्पन्न होता है, ठीक है। अगर और सिंपली समझाऊं तो देखिए कि एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच जो है वो क्रियाशील बल ससंजक बल कहलाता है, ठीक है। तो इसके लिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अणुओं के बीच जो है ससंजक बल के कारण आपके पृष्ठ तनाव उत्पन्न होता है।
नाउ क्वेश्चन नंबर इलेवन, और यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिया गया है कि एक भारहीन रबर के गुब्बारे में 200 सीसी जल भरा जाता है तो इसका भार क्या होगा। ठीक है, तो ऑप्शन है कि nine point eight upon five newton और दस न्यूटन, दो न्यूटन या फिर शून्य। ठीक है, तो देखिएगा कि जब गुब्बारे को जल से भर कर के जल में रखता है, रखा जाता है या फिर जब रखते हैं तो प्रारंभ में जो है मतलब कि कुछ दोलन के बाद जो है ये स्थायी हो जाता है। ठीक है, क्योंकि इसके भार के कारण जो है नीचे के तरफ लगने वाला जो बल होता है वो ऊपर की ओर लगने वाले उत्प्लावक बल द्वारा जो है संतुलित हो जाता है। इसलिए जो है जल में गुब्बारे का जो भार होता है ना वो आपके जीरो यानी कि शून्य हो जाता है, क्योंकि इस पर लगने वाला जो परिणामी बल है ना वो आपके टोटली जीरो है यानी कि शून्य हो जाता है। नाउ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि किसी मनुष्य के लिए नदी के लिए जो है नदी के जल की अपेक्षा समुद्र के जल में तैरना जो है वो अधिक सरल होता है, क्यों? ठीक है, तो ऑप्शंस हैं, तो ऑप्शंस में दिया हुआ है कि समुद्र जल का जो घनत्व होता है वो नदी के जल के घनत्व से कम होता है, कि समुद्र के जल का घनत्व जो है वो नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है, और ऑप्शन सी में दिया गया है कि समुद्र नदी से अधिक गहरा होता है, या फिर ऑप्शन डी कि समुद्र नदी से अधिक चौड़ा होता है। तो देखिए इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर बी कि समुद्र के जल का घनत्व जो होता है ना वो आपके नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। इस कारण से जो है मनुष्य आपके नदी के जल की अपेक्षा समुद्र के जल में तैरना अधिक सरल मानता है। ठीक है, चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और यहाँ पे देखिएगा क्वेश्चन है कि जल का घनत्व मिट्टी के तेल के घनत्व की अपेक्षा अधिक होता है, यदि दोनों को मिश्रित कर दिया जाए तो क्या होगा। ठीक है, तो देखिए इसके लिए करेक्ट आंसर ये होता है ऑप्शन नंबर बी में जो दिया गया है कि जल पर मिट्टी का तेल जो है वो प्लवित होता है। ठीक है, कि जब कोई वस्तु जो है द्रव में आंशिक या फिर पूर्ण रूप से डुबाई जाती है ना तो वस्तु पर जो है आपको पता है कि उत्प्लावन बल कार्य करता है। ठीक है, और यदि वस्तु द्वारा विस्थापित द्रव का भार जो है वो वस्तु के भार से अधिक होता है तो वस्तु द्रव में तैरने लगती है। ठीक है, और हम जानते हैं कि जल का घनत्व जो है वो मिट्टी के तेल के घनत्व की अपेक्षा अधिक होता है, इसलिए जो है इनको आपस में मिश्रित करने पर भी जो है जल पर जो है मिट्टी का तेल प्लवित होने लगता है। ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, और यहाँ पे क्वेश्चन है कि ठोस की अपेक्षा द्रव का प्रसार गुणांक मापने में जो है कठिनाई क्यों होती है। ठीक है, तो हम जानते हैं कि ठोस की अपेक्षा द्रव का प्रसार गुणांक मापने में कठिनाई इसलिए होती है क्योंकि गर्म करने पर जो है अनेक पात्रों का भी जो है प्रसार हो जाता है। ठीक है, जब हम किसी द्रव को गर्म करते हैं ना तो उस गर्म करने के लिए जो है जिस पात्र में रखते हैं तो इस दौरान जो है हम जानते हैं कि सबसे पहले वो पात्र गर्म होता है और वो फैलने लगता है। ठीक है, तो राइट आंसर ये हो जाएगा कि गर्म करने पर जो है उनके पात्रों में भी प्रसार देखने को मिलता है, यानी कि जिस चीज़ में उनको रखा जाता है।
देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 और यहाँ पे क्वेश्चन है कि किसी पिंड के द्रव्यमान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में जो दिया गया है कि मतलब इसके अकॉर्डिंग ये सही है कि ये हर जगह जो है एक समान होता है, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं कि द्रव्य का जितना परिमाण जो है वो किसी वस्तु में होता है वह उस वस्तु का जो है द्रव्यमान कहलाता है और वस्तु के जड़त्व का मापन जो है वो द्रव्यमान के द्वारा ही किया जाता है और किसी भी वस्तु का द्रव्यमान जो है वो शून्य नहीं हो सकता बल्कि एक समान होता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 और यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है कि थर्मामीटर में आमतौर पर जो है पारे का प्रयोग किया जाता है, क्यों? तो थर्मामीटर में पारे का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि इसकी जो है ऊष्मीय चालकता अधिक होती है, ठीक है। तो ऊष्मीय चालकता अधिक होने के कारण इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा उच्च चालकता होने की वजह से। अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर 17 और यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि शीतकाल में हैंडपंप का पानी गर्म होता है क्योंकि, तो ये घटनाएँ हम रियल लाइफ में भी देखते हैं। हम जानते हैं कि सर्दियों में जो है हैंडपंप से या फिर कुएँ से अगर पानी निकाला जाए तो वो हमें गर्म लगता है, ऐसा क्यों? तो देखिए इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कि पृथ्वी के भीतर जो है तापमान वायुमंडल के तापमान से अधिक होता है, इस वजह से। सिंपल सा रीज़न है ये आपके इस चीज़ के पीछे। नाउ क्वेश्चन नंबर 18 और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि तापमान में कोई परिवर्तन किए बिना द्रव अवस्था को गैस अवस्था में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहा जाता है। ऑप्शंस हैं विशिष्ट ऊष्माधारिता, ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यमान, वाष्पन की गुप्त ऊष्मा या फिर शमन। तो देखिए किसी भी पदार्थ को दी गई ऊष्मा की वह मात्रा जो पदार्थ के ताप को स्थिर रखते हुए उसकी अवस्था में परिवर्तन कर देती है उसे जो है वाष्पन की गुप्त ऊष्मा कहा जाता है, ठीक है। तो इसके लिए जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन यानी कि वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। नाउ क्वेश्चन नंबर 19 और यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है कि परम शून्य तापमान जीरो डिग्री केल्विन है और डिग्री सेल्सियस में मात्रक में जो है परम शून्य तापमान निम्नलिखित में से कौन सा हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए जो है आप देखिए ऑप्शन नंबर सी में आपको एग्जैक्ट वैल्यू देखने को मिल रही है कि हम जानते हैं कि जीरो केल्विन की एग्जैक्ट वैल्यू क्या होती है। तो जीरो केल्विन की एग्जैक्ट वैल्यू हम बता सकते हैं कि दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेल्सियस, ठीक है, ये बोल सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option C. Now question number twenty जो कि आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो देखिएगा क्वेश्चन आपको दिया गया है कि किसी पिंड की ऊष्माधारिता किसके ऊपर निर्भर होती है। तो ऑप्शंस हैं कि केवल पिंड के द्रव्यमान पर, केवल पिंड के द्रव्यमान और आकार पर, पिंड के घनत्व पर या फिर पिंड के द्रव्यमान आकार या फिर तापमान पर, ठीक है। तो किसी भी पदार्थ के द्रव्यमान का जो है तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को जो है उसकी ऊष्माधारिता कहा जाता है। सबसे पहले तो आप लोग ये परिभाषा याद रखिएगा। और अब बात की जाए कि पिंड की ऊष्माधारिता किस पर निर्भर होती है, तो ये जो है आपके पिंड के केवल द्रव्यमान के ऊपर निर्भर होती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि केवल और केवल पिंड के द्रव्यमान पर जो है उसकी ऊष्माधारिता निर्भर करती है। तो right answer will be option number A.
तो दोस्तों आज हमने आपको जो है टोटल 20 क्वेश्चंस बताए हैं, तो उम्मीद करता हूं आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। तो अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है क्वेश्चन फॉर यू सीरीज़ में, तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपके लिए क्वेश्चन है कि ताप के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है। आपके लिए ऑप्शंस हैं सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन या फिर र्यूमर। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर होगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं हमारे एक नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद and take care all of you.